तो अब हम लोग बात कर रहे हैं कि कॉटन कल्टीवेशन के लिए कौन कौन से ज्योग्राफिकल फैक्टर्स नेसेसरी हैं। कॉटन जो है ये एक प्रिंसिपल फाइबर क्रॉप है, ध्यान रहे कॉटन कोई फूड क्रॉप नहीं है, कॉटन एक प्रिंसिपल फाइबर क्रॉप है, ठीक है। अगेन ये एक खरीफ क्रॉप है, इसका मतलब अगेन इसको रेनी सीजन की आवश्यकता है, इसको अच्छे खासे पानी की आवश्यकता है इस क्रॉप को। रैंक वन में फर्स्ट आता है गुजरात, सेकंड आता है महाराष्ट्र, थर्ड आता है Andhra Pradesh. Okay, cotton research institute जो इंडिया का है वो है नागपुर में है, ये भी तुम लोगों को याद रखना है। फिजिकल फैक्टर्स जो कि कॉटन कल्टीवेशन के लिए नेसेसरी हैं वो है हॉट एंड ह्यूमिड, क्योंकि अगेन बारिश वाला मौसम, टेम्परेचर बीस से पच्चीस डिग्री, रेनफॉल पचास से सौ सेंटीमीटर, सॉइल जो है ब्लैक सॉइल चाहिए। ब्लैक सॉइल क्या होता है भैया, हम लोगों को पता है कि ब्लैक लावा सॉइल को ही ब्लैक सॉइल बोलते हैं। हालांकि जब मैं सॉइल पार्ट करवाऊंगी इंडिया का तब ये आगे डिस्कस होगा। जो लोग मेरा इंडिया का प्रीवियस वाला टॉपिक्स देख कर आए हैं तो उन लोगों को याद होगा कि इंडिया में डेक्कन प्लेटो वाला एक इलाका है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा फीजर इरप्शन के कारण पूरा का पूरा जो एरिया है वो कि वो बोल सकते हैं आ, लावा रॉक से ढक गया और उसके बाद लावा सॉइल में कन्वर्ट हुआ वो इलाका। तो इसीलिए ज़्यादातर जो इंडिया का वेस्टर्न पोर्शन है जहाँ पे फीजर इरप्शन किसी समय हुआ था, जहाँ पे लावा के सॉलिडिफिकेशन के कारण डेक्कन प्लेटो या डेक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ, तो अल्टीमेटली अल्टीमेटली उसी इलाका में कॉटन कल्टीवेशन ज़्यादा अच्छे से हो पाता है, क्योंकि बेसिकली वो मिट्टी जो वहाँ पे है जिसको हम लोग ब्लैक सॉइल भी कहते हैं वो ज़्यादा फेवरेबल है कॉटन कल्टीवेशन के लिए। तो कॉटन कल्टीवेशन में ब्लैक सॉइल बहुत ज़्यादा एसेंशियल है, बहुत ज़्यादा फेवरेबल है। रिलीफ यहाँ पे प्लेन लैंड ही चाहिए बट वेल ड्रेन्ड चाहिए। जो कॉटन है इसको पानी की आवश्यकता पड़ती है और थोड़ा बहुत पानी का जमना चलता भी है इस क्रॉप को, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी का जमना भी नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए प्लेन लैंड ही चाहिए लेकिन बहुत ज़्यादा पानी ना जमे, इसीलिए थोड़ा सा वेल ड्रेन्ड हो, यानी कि अच्छा अच्छा से हम लोगों ने एरियाज़ बना रखे हों। जैसे कि मान लो ये लैंड है तो अच्छे अच्छे से हम लोगों ने एरियाज़ बना रखे हों जिससे कि पानी ड्रेन आउट हो जाए अच्छे से, क्योंकि ज़्यादा पानी का जमा रहना भी अच्छा नहीं है और थोड़ा बहुत जमना भी चाहिए। ऐसा कुछ हम दुविधा में है कि हम करें तो करें क्या, इसलिए प्लेन लैंड ही हम चुनते हैं लेकिन वेल ड्रेन्ड फैसिलिटीज़ के साथ चुनते हैं। यहाँ पे भी सॉल्टी विंड फेवर करता है इस क्रॉप को ग्रो करने के लिए। फ्रॉस्ट फ्री डेज यहाँ पे दो सौ फ्रॉस्ट फ्री डेज चाहिए। शुगर केन में कितने फ्रॉस्ट फ्री डेज चाहिए होते हैं ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। उसके बाद इकोनॉमिक फैक्टर्स की अगर बात करें तो लेबर अगेन यहाँ पे चाहिए होता है। यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट स्पेशल पॉइंट आ गया कि इरिगेशन। एक्चुअल में जो कॉटन है ना, कॉटन का क्रॉप जो है वो सबसे बेस्ट है उसके लिए रेनी सीजन, क्योंकि खरीफ क्रॉप है वैसे भी। लेकिन रेनी सीजन में एक प्रॉब्लम हो जाता है कई बार कि रेनी सीजन में इस कॉटन के क्रॉप को दो बहुत ही ज़्यादा, मतलब दो ऐसे इंसेक्ट हैं जो कि इस कॉटन के क्रॉप पे अटैक कर देते हैं, जिनका नाम है white fly and boll weevil. नाम याद रखना है, वाइट फ्लाई और बॉल वीवल, ये दो ऐसे इंसेक्ट्स हैं जो कि रेनी सीजन में कॉटन के क्रॉप को बर्बाद कर देते हैं। इसीलिए हम लोग समर सीजन में ही काफ़ी बार, you know, जब समर सीजन का एंड पास पास आ रहा हो, काफ़ी बार हम लोग समर सीजन में ही कॉटन को उगाना शुरू कर देते हैं। बट अब तो पानी हम लोग कहाँ से लाए? समर सीजन में कॉटन तो उग जाएगा, लेकिन हम लोग पानी कहाँ से लाए? तो इसीलिए पानी के लिए हम लोग बेटर इरिगेशन फैसिलिटी यूज़ कर लेते हैं। अब जिन लोगों को पता है इरिगेशन वो अच्छी बात है, जिनको नहीं पता मैं बता देती हूँ। इरिगेशन का मतलब हम लोग किसी भी हाल में उस क्रॉप तक पानी पहुँचाने की टेक्निक्स यूज़ कर रहे हैं। हो सकता है कि हम लोग वेल ट्यूब वेल्स का इस्तेमाल कर रहे हो, हो सकता है कि जो आ, हमारे एग्रीकल्चरल फील्ड से जुड़े हुए जो कैनल्स हैं उनमें से पानी लेकर आ रहे हो। तो बेसिकली नेचुरल मानसून वाटर को ना इस्तेमाल करते हुए अगर हम लोग कोई आर्टिफिशियल मेथड इस्तेमाल करके क्रॉप तक पानी पहुंचा रहे हैं तो हम लोग उसी को इरिगेशन बोलते हैं। ठीक है, ये बात समझ में आ गया। तो बेसिकली हम लोग जब क्रॉप तक पानी पहुंचाते हैं तो हम उसको इरिगेशन ही कहते हैं, लेकिन वो या तो नेचुरल मानसून वाटर्स के थ्रू हो सकता है या फिर हम लोग आर्टिफिशियल कोई टेक्निक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चूंकि रेनी सीजन में मानसून वाटर्स तो हमें मिल पाते हैं, लेकिन क्रॉप का जो कॉटन का क्रॉप है वो बहुत जल्द ख़राब हो सकता है इन सब इंसेक्ट्स के कारण। इसीलिए काफ़ी बार हम लोग समर सीजन के जब एंड में पहुंचते हैं तभी उसको उगाना शुरू कर देते हैं, लेकिन इरिगेशन के लिए हम लोग फिर अलग अलग आर्टिफिशियल मेथड्स इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, और इन सब इंसेक्ट से रेनी सीजन में बचाए भी तो रखना है, तो इसके लिए हम लोग इंसेक्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स इन सब का इस्तेमाल कर लेते हैं। ठीक है, तो इन शॉर्ट कॉटन कल्टीवेशन में वैसे तो सारा पॉइंट सेम ही चल रहा है। सॉइल ब्लैक सॉइल चाहिए, sea breeze again salty wind favour करता है, फ्रॉस्ट फ्री डेज दो सौ चाहिए, इरिगेशन फैसिलिटी अच्छा खासा होना चाहिए क्योंकि हम समर सीजन में ही क्रॉप को अच्छा से ग्रो करवाना चाहते हैं, ताकि रेनी सीजन में इन दो जो मेजर या मोस्ट पॉपुलर क्रॉप को ख़राब करने वाले इंसेक्ट हैं उनसे बचाया जा सके। और इसीलिए इंसेक्ट से बचाने के लिए हम काफ़ी बार इंसेक्टिसाइड्स भी यूज़ करते हैं और क्रॉप अच्छा से ग्रो करे इसके लिए फर्टिलाइज़र तो यूज़ करना पड़ेगा ही। ओके, तो हम लोग बात करने वाले हैं कि टी कल्टीवेशन के लिए कौन कौन से ज्योग्राफिकल फैक्टर्स नेसेसरी हैं। तो सबसे पहले तो टी एक कैश क्रॉप है और साथ ही साथ प्लांटेशन क्रॉप भी है। तो तुम लोगों को ऑलरेडी पता होना चाहिए कि इन दोनों शब्दों का मतलब क्या होता है, कैश और प्लांटेशन, जो कि मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। टी अगेन एक खरीफ क्रॉप है, यानी कि रेनी सीजन में इसको उगाया जाता है। फर्स्ट रैंक टी के लिए आसाम होल्ड करता है।
Assam is मतलब Assam ranks first in cultivation of tea, in production of tea. West Bengal first rank नहीं करता है, ठीक है। तो आसाम फर्स्ट रैंक है, वेस्ट बंगाल सेकंड और थर्ड है Tamil Nadu. Again first rank is very important. Tea research institute India में है जोरहाट आसाम में। जोरहाट नाम का एक जगह है आसाम में, वहीं पे टी रिसर्च इंस्टीट्यूट इंडिया का है, ठीक है। तो जो फिजिकल फैक्टर्स टी कल्टीवेशन के लिए नेसेसरी हैं वो again hot and humid climate, बीस से पच्चीस डिग्री सेल्सियस, रेनफॉल डेढ़ सौ से दो सौ centimetre, soil fertile loamy soil या माउंटेन सॉइल, पहाड़ी मिट्टी मिल जाए या फिर फर्टाइल सॉइल मिल जाए जहाँ पे टी कल्टीवेशन आराम से हो पाता है। बेसिकली टी उगाने के लिए आयरन का जो कंटेंट है वो सॉइल में ज़्यादा होना चाहिए, आयरन का कंटेंट सॉइल में ज़्यादा होना चाहिए, तब जाके टी कल्टीवेशन थोड़ा सा अच्छा हो पाता है। रिलीफ यहाँ पे स्लोपिंग लैंड चाहिए क्योंकि अगेन वाटर जो है, भले ही खरीफ क्रॉप पे पानी की आवश्यकता पड़ती है लेकिन पानी जमना नहीं चाहिए, पानी को अच्छा से ड्रेन आउट हो जाना है, ठीक है। एक प्रॉब्लम है टी क्रॉप के साथ कि ये डायरेक्टली डायरेक्ट सनरेज से एक्सपोज अगर होता है तो ये क्रॉप जो है इसका ग्रोथ बहुत ज़्यादा इम्पैक्टेड हो जाता है, नेगेटिवली इम्पैक्टेड हो जाता है। यानी कि अगर एक टी का क्रॉप लगा रखा है तुमने तो डायरेक्ट सनराइज अगर इसको हिट करेगा तो ये अच्छा नहीं है क्रॉप के लिए। तो हम चाहेंगे कि फिल्टर्ड लाइट इसके पास पहुंचे, डायरेक्ट सनराइज ना पहुंचे, फिल्टर्ड यानी कि थोड़ा सा कम इंटेंसिटी वाला सनराइज इस तक पहुंचे। तो हम लोग क्या करेंगे, अगर ये मान लो एक टी का क्रॉप है, ठीक है, ऐसा तो नहीं दिखता लेकिन खैर एक टी का क्रॉप है, तो यहाँ पे सूरज का डायरेक्टली सनराइज इस तक पहुंचे, इससे ज़्यादा बेहतरीन क्या होगा कि यहाँ पे हम लोग उगा देंगे इर्द गिर्द थोड़े लंबे लंबे पेड़, लंबे लंबे पेड़ जो कि इस टी के क्रॉप को प्रोटेक्ट करेंगे, सो that जब सूरज का रेस गिरेगा तो इन लंबे पेड़ के पत्तियों के थ्रू जब इस फाइनल टी क्रॉप तक पहुंचेगा तो फिल्टर्ड होगा, कम इंटेंसिटी वाला होगा। तो ये जो शेड के लिए इस्तेमाल किए गए ट्रीज हैं तो ये बहुत ज़्यादा नेसेसरी है टी कल्टीवेशन के लिए। और इनमें से एक एग्जाम्पल है जो शेड के लिए इस्तेमाल किया जाता है वो है सिल्वर ओक। सिल्वर ओक एक ट्री है जो कि टी कल्टीवेशन में शेड का काम कर रहा होता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। Economic factors again, tea cultivation में वुमेन और चिल्ड्रन को यूज़ किया जाता है क्योंकि जब टी के क्रॉप में से हम लोगों को जो बड्स हैं, जो टी लीव्स हैं, उनको जब तोड़ना होगा तो बहुत ही डेलिकेटली, बहुत ही जेंटली तोड़ना होगा। अगर वहाँ पे किसी मर्द या इंसान को मतलब मतलब मेल जेंडर को लगा दिया जाएगा तो होगा क्या कि वो उखाड़ ही लेंगे, पूरा पौधे ही उखाड़ के लेके चले गए, पता चला। क्योंकि मतलब जनरलाइज तो नहीं करना चाहिए बट यहाँ पे देखा गया कि मेल्स जो होते हैं उनके अंदर थोड़ा पेशेंस की कमी होती है, तो you know बहुत ही डेलिकेटली धीरे धीरे तोड़ने हैं पत्तों को, वो तो भैया पेड़ ही उखाड़ के लेके चले गए। तो इसीलिए टी कल्टीवेशन में ज़्यादातर हम लोग वुमेन या चिल्ड्रन को यूज़ करते हैं, मेल को यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है, ओके।
फर्टिलाइजर्स काफ़ी ज़्यादा लगता है टी कल्टीवेशन में, क्यों? क्योंकि टी एक ऐसा पौधा है ना जो कि एक बार तुमने टी क्रॉप उगाया तो ये बहुत ज़्यादा ही न्यूट्रिएंट्स जो है ये अपने अंदर खींच लेता है। तो इतना न्यूट्रिएंट्स खींच लेता है कि सॉइल का क्वालिटी गिरने लग जाता है। तो सॉइल का क्वालिटी गिरे ना भैया, अगर सॉइल का क्वालिटी एक बार एकदम ख़त्म ही हो गया, बेकार ही हो गया, तो दोबारा उसके ऊपर टी तो उग ही नहीं पाएगा। इसलिए सॉइल का वो क्वालिटी मेंटेन रखने के लिए हम लोगों को बहुत हैवी फर्टिलाइजर्स इस्तेमाल करना पड़ता है, क्योंकि टी इतना ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स खींच लेता है कि वो सॉइल का क्वालिटी को डिग्रेड करने लग जाता है। तो वो क्वालिटी डिग्रेड ना हो इसलिए फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो अब हम लोग बात करते हैं कि कौन कौन से जोग्राफिकल फैक्टर्स नेसेसरी हैं कॉफ़ी कल्टीवेशन के लिए। तो देखो, सबसे पहले कॉफ़ी भी एक कैश क्रॉप और प्लांटेशन क्रॉप ही है, ये भी एक खरीफ क्रॉप है। जो फर्स्ट रैंक आता है वो है कर्नाटका। टी कल्टीवेशन के लिए पहले रैंक पे आता है असम, कॉफ़ी कल्टीवेशन के लिए पहले रैंक पे आता है कर्नाटका। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। फिर coffee research institute, not tea research, coffee research institute जो है वो है चिकमागलूर। टी रिसर्च इंस्टीट्यूट था यस जोरहाट आसाम में, चिकमागलूर कर्नाटका का एक इलाका है, वहाँ पे कॉफ़ी रिसर्च इंस्टीट्यूट इंडिया का सिचुएटेड है। फिर अगेन वही सारी बातें हैं यहाँ पे, हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए, बीस से पच्चीस degree on an average temperature, डेढ़ सौ से दो सौ सेंटीमीटर का रेनफॉल, फर्टाइल लोमी सॉइल अगर मिले तो बहुत अच्छी बात है। इसमें हिली स्लोप्स थोड़ा सा ज़्यादा फेवरेबल होता है, यानी कि थोड़ा ऊंचाई पे अगर कॉफ़ी को ग्रो किया जाए तो जो क्रॉप है वो ज़्यादा अच्छे से ग्रो हो पाता है, ठीक है। लेबर, यहाँ पे अच्छे खासे लेबर लग जाते हैं, क्योंकि देखो जो कॉफ़ी है उसमें तो भैया तुमको पहले बेरीज तोड़ोगे, उसमें से फिर उसको ड्राई करोगे, फ्राई करोगे, फिर उसमें से कॉफ़ी बनाओगे, तो बहुत लंबा प्रोसेस है, इसलिए बहुत ज़्यादा लेबरर्स की रिक्वायरमेंट पड़ जाती है। फर्टिलाइजर्स भी अच्छे खासे रखते हैं ताकि वो कॉफ़ी का जो पेड़ है वो अच्छा से उग पाए। तो कहीं ना कहीं देखो पूरे एग्रीकल्चर वाले पार्ट में तुम लोग ये नोटिस करोगे कि कॉन्सेप्ट इतना कुछ है ही नहीं, कुछ ऐसा नहीं है जो मेरे को यहाँ पे आके सामने से बताना पड़े। तुम लोग खुद बुक खोल कर बैठोगे और पढ़ोगे तो तुम लोगों को समझ में आ जाएगा। बट खैर बहुत बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे थे दीदी एग्रीकल्चर वाला पढ़ा दीजिए एग्रीकल्चर, तो एग्रीकल्चर में कुछ है ही नहीं। हाँ मैप वाला पोर्शन है वो मैं कवर करवाऊंगी, लेकिन ये तो भैया डायरेक्टली मैं बुक से पढ़ा रही हूँ, मैं ऐसा कुछ भी नहीं है जो खुद से बता रही हूँ यहाँ पे, खुद से समझा रही हूँ यहाँ पे, ये बस मैं बुक से बता रही हूँ। अब तुम लोग को ज़्यादा अच्छे से मेरे बताने से समझ में आ रहा है तो अच्छी बात है, अदरवाइज बुक से भी पढ़ोगे तो इक्वली समझ में।